Good afternoon my dear students. तो I hope you all are well. तो आज के वीडियो में जो टॉपिक हम लोग पढ़ने जा रहे हैं वो है हमारा DATABASES. तो DATABASES में हम लोग अलग-अलग DATABASES के बारे में पढ़ेंगे। जैसे पहला DATABASE जो पढ़ेंगे वो है SCOPUS, फिर PubMed, Embase, EBSCO, MEDLINE, SCIRUS, Crossref and Web of Science. अब देखिए ये सारा जो टॉपिक है इस बार आपके इस टॉपिक से UGC NET में क्वेश्चन आ रखा है, तो ये टॉपिक हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अलग-अलग LIBRARY SCIENCE के एग्ज़ाम्स में, अलग-अलग जगह के LIBRARY SCIENCE के एग्ज़ाम्स में इस टॉपिक से क्वेश्चन आता है। तो DATABASES भी जो हमारा एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो इसको भी पढ़ना हम लोग को UGC NET के लिए ज़रूरी है और भी सारे जितने भी LIBRARY SCIENCE के एग्ज़ाम्स है। तो आप लोग इस वीडियो को प्रॉपर एंड तक देखिएगा और उसके बाद इसका प्रॉपर नोट्स बनाइएगा ताकि आप लोग को एग्ज़ाम में बहुत ज़्यादा हेल्प करे। तो देखिए हम लोग सबसे पहले टॉपिक को डिटेल वाइज पढ़ेंगे, उसके बाद इससे रिलेटेड जितना भी हमारा MCQ क्वेश्चन UGC NET में प्रीवियस ईयर्स में आ रखा है उसको डिस्कस करेंगे और then UGC NET में जो इस बार क्वेश्चन आया था इस टॉपिक से उसको भी हम लोग पढ़ेंगे। तो समझते हैं कि what is SCOPUS, SCOPUS क्या होता है। तो देखिए SCOPUS जो होता है एक लार्ज DATABASE होता है जो कि लोगों को हेल्प करता है एकेडमिक आर्टिकल्स और रिसर्च पेपर्स को फाइंड करने में। अगर हम लोग इजी लैंग्वेज में सोचें कि SCOPUS क्या होता है तो SCOPUS एक टाइप का बिग LIBRARY होता है जो कि इंटरनेट पे पाया जाता है, जिसमें हम लोग सर्च कर सकते हैं साइंटिफिक स्टडीज़ से रिलेटेड पेपर्स और भी अलग-अलग टाइप के आर्टिकल्स, जैसे डिफरेंट डिफरेंट फील्ड्स के जैसे आर्टिकल्स, जैसे मेडिसिन हो गया, टेक्नोलॉजी हो गया, सोशल साइंसेज और भी जितने भी फील्ड्स हैं हमारे स्टडी के, उन सारे स्टडीज़ पे, उन सारे फील्ड्स के से रिलेटेड हम लोग आर्टिकल्स पढ़ सकते हैं, साइंटिफिक स्टडीज़ पढ़ सकते हैं। देखिए SCOPUS लार्ज DATABASE हम लोग का होना SCOPUS क्यों ज़रूरी है, तो SCOPUS जो ऐसा DATABASE होना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जैसे मान लीजिए कि कोई फ्रेश, कोई न्यू बिगिनर क्या है, रिसर्चर बना है, तो जब भी हम लोग को कोई चीज़ पे रिसर्च करना होता है तो हम लोग प्रीवियस स्टडी देखते हैं कि उस टॉपिक पे अभी तक कहाँ रिसर्च हुआ है, कहाँ तक रिसर्च हुआ है, उस टॉपिक के बारे में हम लोग क्या करते हैं, पूरा डिटेल नॉलेज देखते हैं, नॉलेज को पढ़ाई करते हैं। तो वो सारा जो डिटेल और जो अच्छा अच्छा आर्टिकल्स है, जो वेरीफाइड आर्टिकल्स है, जिसमें कोई भी फेक नॉलेज नहीं है, फेक इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो वो अच्छे आर्टिकल्स जिसको बहुत ज़्यादा रिसर्चर्स ने क्या किया है, अपने आगे रिसर्च में भी यूज़ किया है, तो उन सारे आर्टिकल्स का या तो उन सारे साइंटिफिक पेपर्स का क्या है, एक DATABASE बना के, एक इंटरनेट टाइप का रखा, एक इंटरनेट बना के, सॉरी, एक LIBRARY बना के रखा हुआ है इस DATABASE में, और उस DATABASE का नाम है SCOPUS. जैसे कि मान लीजिए मैं अब सर्च करने के लिए गई, रिसर्च करने के लिए गई कोई मेडिसिन से रिलेटेड, जैसे अभी आ, म, ये मंकी पॉक्स जो बीमारी है वो काफ़ी ज़्यादा अभी रिसेंट में फैल रहा है दोबारा से, तो मंकी पॉक्स का क्या है, इस बार न्यू वर्जन आया है। तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले मंकी पॉक्स बीमारी के बारे में उसके जो आ, उसके बारे में पूरा डिटेल पढ़ेंगे। अभी तक जो हम लोगों ने उसमें मेडिसिन बनाया है वो कैसा है, उसका वर्जन कैसा था, इस बार का वर्जन कैसा है। तो ये सारा स्टडी करने के लिए हम लोग क्या कहते हैं, क्रोम पे जाके स्टडी नहीं करें, हम लोग ऐसे लार्ज डाटा बेसिस को खोजेंगे जहाँ पे क्या है साइंटिफिक पेपर्स रखा हुआ है, जहाँ पे अच्छे अच्छे आर्टिकल्स रखे हैं इस बीमारी से रिलेटेड, ताकि हम लोग को इस पे सर्च करने पे, इस पे रिसर्च करने पे हम लोग को एक ऑथराइज्ड क्या मिले, इंफॉर्मेशन मिले। इसी वजह से इस टाइप के लार्ज डाटा बेसिस बनाए जाते हैं ताकि हर एक फील्ड का हम लोग को क्या हो सके, नॉलेज मिल सके। सेकेंड थिंग, SCOPUS जो होता है ये क्या होता है, सब्सक्राइब, इसके लिए आपको सब्सक्रिप्शन लेना पड़ता है, तभी आप क्या कर सकते हैं, इसका एक्सेस ले सकते हैं। तो I hope आप लोग को SCOPUS, SCOPUS जो DATABASE है वो समझ आ गया होगा कि SCOPUS क्या होता है। एक लार्ज DATABASE होता है जो लोगों को हेल्प करता है एकेडमिक आर्टिकल्स और रिसर्च पेपर्स को फाइंड करने में। इसमें क्या होता है, आपको मल्टी सब्जेक्ट्स मतलब सारे फील्ड्स का आपको इस DATABASE के अंदर आपको इन एक्सेस मिलेगा। अगर आप SCOPUS को सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको सारे फील्ड्स का, आपको टेक्नोलॉजी से रिलेटेड, सोशल साइंस, मेडिसिन, जिस भी चीज़ के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए, एक ऑथराइज्ड आर्टिकल, साइंटिफिक पेपर चाहिए, तो वो आपको इस DATABASE पे मिल जाएगा। तो ये होता है आपका SCOPUS. अब देखिए ये किस कंपनी के द्वारा प्रोवाइड किया जाता है ये DATABASE, तो वो उस कंपनी का नाम है एल्सेवियर। और यहाँ पे आपको थाउजेंड्स ऑफ जर्नल्स मिलेंगे, कॉन्फ्रेंस पेपर्स मिलेंगे, बुक के अच्छे अच्छे बुक्स के क्या मिलेंगे, चैप्टर्स मिलेंगे। फिर उसके बाद आता है कि SCOPUS आपको एक फीचर्स देता है कि ये आपको ये बताता है कि जैसे आप मान लीजिए कि SCOPUS का आपने सब्सक्रिप्शन ले लिया और आपने उस पर कोई आर्टिकल सर्च किया, आर्टिकल देखा, तो आपको ये भी बताएगा कि इस आर्टिकल को कितने रिसर्चर्स ने और कितनी बार मतलब पढ़ा है। मतलब जैसे आप किसी आर्टिकल को देख देखें और उसके बाद आपको पता चल जाए कि इस आर्टिकल को कितना रिसर्चर्स और भी क्या किया, स्टडी किया। तो जब जैसे हम लोग फ्लिपकार्ट पे क्या करते हैं, कोई भी सामान खरीदने जाते हैं तो हम लोग उसका रेटिंग देखते हैं कि कितने लोगों ने क्या किया, इस सामान को ख़रीदा है, तभी हम लोग क्या करते हैं उस सामान को लेने का सबसे पहले क्या करते हैं, इंटरेस्ट शो करते हैं। अगर बहुत ज़्यादा लोगों ने लिया है तो हम लोग क्या करते हैं, उस सामान को परचेज़ करने का सोचते हैं। सेम इसी तरह SCOPUS में भी होता है कि आपको क्या होगा, जैसे आपने कोई आर्टिकल पढ़ा या तो आर्टिकल देखा तो आपको क्या पता चलेगा कि इसको और कितने रिसर्चर्स ने क्या किया, स्टडी किया, तो आपको वहाँ पे आर्टिकल का साइटेशन नंबर पता चलेगा। तो साइटेशन नंबर से आप जान पाएंगे कि ये आर्टिकल आपके लिए कितना यूज़फुल हो सकता है, या तो ये आर्टिकल क्या है, बहुत अच्छा आर्टिकल है, तो आप उसको पढ़ने के क्या होंगे, इंटरेस्टेड बनेंगे। तो ये आपको SCOPUS क्या करता है, ये एक फीचर शो करता है। फिर आपको ये जो इसका एक्सेस है ये कोई यूनिवर्सिटी या रिसर्च इंस्टीट्यूशंस को ही मिलता है। आप अपना मतलब पर्सनली आप इसका सब्सक्रिप्शन नहीं ले सकते, इसको यूनिवर्सिटी या रिसर्च इंस्टीट्यूशंस में इसका एक्सेस दिया जाता है, या उनकी लाइब्रेरीज़ के थ्रू आप क्या कर सकते हैं, स्टूडेंट्स या रिसर्चर्स पढ़ाई कर सकते हैं। तो इस सिंपल टर्म में हम समझे तो SCOPUS एक पावरफुल टूल होता है जिसमें हम फाइंड कर सकते हैं एकेडमिक इससे रिलेटेड बहुत सारे सब्जेक्ट्स के बारे में क्या कर सकते हैं, नॉलेज गेन कर सकते हैं। तो ये होता है आपका SCOPUS. अब देखिए हम SCOPUS टॉपिक से कुछ क्वेश्चंस को पढ़ेंगे। सबसे पहला है who provide the Scopus database, Springer, Elsevier, Wiley, Taylor and Francis. तो देखिए SCOPUS DATABASE आपको कौन प्रोवाइड करवाता है, तो एल्सेवियर कंपनी के द्वारा आपको SCOPUS DATABASE प्रोवाइड होता है। क्वेश्चन नंबर सेकेंड है what type of content is included in the Scopus database, only books, only conference proceedings, only patents, journals, conference proceedings, books and patents. आपको किस टाइप का कंटेंट SCOPUS DATABASE में मिलता है, तो journals, conference proceedings, books and patents. फिर आता है what is the primary function of Scopus in academic research. Scopus का प्राइमरी फंक्शन क्या है एकेडमिक में, providing free text book, indexing and abstracting academic literature, offering open source software, selling academic journal. Free का टेक्स्ट बुक प्रोवाइड करना, इंडेक्सिंग करके देना एकेडमिक लिटरेचर को, या तो ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर ऑफर करना, या तो एकेडमिक जर्नल को सेल करना। तो इसमें क्या है, indexing and abstracting academic literature. Question number fourth है which of the following matrix is not provided by Scopus, citation count, H index, journal impact factor या नंबर ऑफ पेटेंट्स। तो कौन सा मैट्रिक्स SCOPUS आपको नहीं प्रोवाइड करता है, तो वो है journal impact factor. Question number fifth है Scopus is multi disciplinary database. ये हम लोगों ने पढ़ा कि SCOPUS आपको सारा सब्जेक्ट्स के बारे में, आ, क्या करता है, नॉलेज प्रोवाइड करवाता है। तो इसमें कौन सा फील्ड ऐसा है जो SCOPUS आपको नहीं प्रोवाइड करता है, जैसे साइंस हो गया, technology, art and humanities, cooking recipes. तो SCOPUS डाटा के बेस में आप कुकिंग रेसिपीज आपको नहीं मिलेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है how can researchers typically access Scopus. Researchers किस तरीके से SCOPUS का एक्सेस पा सकते हैं, किसी फ्री पब्लिक एक्सेस में उनको मिल सकता है फ्री में, या तो वो सब्सक्रिप्शन, अ, जो एकेडमिक इंस्टीट्यूशन या लाइब्रेरीज लेती है वहाँ के सब्सक्रिप्शन से ये, अ, रिसर्चर्स पढ़ सकते हैं, या तो वो पर्सनल पेड कर ले, सब्सक्रिप्शन ले ले पर्सनली, या तो गवर्नमेंट पोर्टल्स पे उनको मिलेगा। तो ये क्या होता है, किसी एकेडमिक इंस्टीट्यूशन, अ, में आपको उनकी लाइब्रेरीज में इसका सब्सक्रिप्शन होता है, तो वहाँ से आप पढ़ाई कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ है which feature of Scopus help in tracking the influence and reach of a research article, author profile, citation tracking, full text access, abstract availability. देखिए यहाँ पे बोल रहा है कि SCOPUS के किस फीचर से आप ये देख सकते हैं कि कोई भी रिसर्चर का जो आर्टिकल है उसका कितना इन्फ्लुएंस है, तो वो कैसे आपको मिलेगा, साइटेशन ट्रैकिंग से। क्वेश्चन नंबर एट्थ है Scopus provides advance search option, which of the following is not an advance search feature in Scopus. बोला SCOPUS आपको एडवांस सर्च ऑप्शन प्रोवाइड करता है, तो ऐसा कौन सा इन चारों में से ऑप्शन है जो कि SCOPUS आपको नहीं प्रोवाइड करता है। तो सर्चिंग या तो ऐसा कौन सा फीचर है इन चारों में से जो कि एक टाइप का एडवांस सर्च फीचर नहीं है और SCOPUS में आपको नहीं मिलता है।
तो searching by document type, filtering by publication year, filtering by author's nationality, searching by subject area. तो देखिए आपको ऑथर के नेशनैलिटी पे आप किसी भी आर्टिकल को नहीं सर्च कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, what type of author related information can you find in Scopus. किस टाइप का ऑथर रिलेटेड आप इंफॉर्मेशन SCOPUS में फाइंड कर सकते हैं? Author's educational background, author's complete biography, author's publication history and citation matrix, author social media profile. तो आपको इसमें क्या मिलेगा? आपको ऑथर का पब्लिकेशन हिस्ट्री मिलेगा, मतलब किसी ऑथर ने कितना कुछ पब्लिकेशन किया है अभी तक का पास्ट ईयर्स में, और उसका साइटेशन मैट्रिक्स कितना है, मतलब कि उसने जो भी आर्टिकल्स या तो जो भी उसने पब्लिश किया उसके आर्टिकल्स को कितने रिसर्चर्स ने पढ़ा है, ये भी साइटेशन मैट्रिक्स में आपको बता दिया जाएगा। तो एक ऑथर का आपको कंप्लीट आपको नॉलेज मिल जाएगा। तो ये ऑथर रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगा। अब देखिए नेक्स्ट टॉपिक जो है हमारा वो है PubMed. SCOPUS आप लोग को समझ आ गया होगा। अभी भी अगर कोई डाउट होगा तो आप मेरे इंस्टाग्राम चैनल जो sols classes है वहाँ भी मैसेज कर सकते हैं और टेलीग्राम के थ्रू भी पूछ सकते हैं। अब देखिए PubMed क्या होता है। PubMed भी SCOPUS की तरह एक बिग ऑनलाइन LIBRARY होती है जहाँ पे आपको लॉट्स ऑफ इंफॉर्मेशन मिलता है, लेकिन यहाँ पे आपको ओनली मेडिकल रिसर्च या हेल्थ टॉपिक से ही रिलेटेड इंफॉर्मेशन मिलेगा। जैसे SCOPUS में आपको सारे सब्जेक्ट्स का नॉलेज मिलता था, वैसा PubMed में नहीं होगा। यहाँ ओनली मेडिकल रिलेटेड या हेल्थ टॉपिक्स ही मिलेगा। यहाँ पे आप सर्च करिए जैसे डिजीज से रिलेटेड या तो उसका ट्रीटमेंट या तो मेडिकल लाइन में अभी क्या न्यू डिस्कवरी चल रहा है, वो सारा कुछ आप क्या कर सकते हैं यहाँ पे पढ़ सकते हैं। कोई भी जैसे ये क्या करता है डॉक्टर्स, ये DATABASE डॉक्टर्स को हेल्प करता है, रिसर्चर को, स्टूडेंट को, या तो कोई ऐसा स्टूडेंट्स है जिसको इन सारी चीज़ों के बारे में क्या है इन्फॉर्मेशन लेना है और ट्रस्ट वर्दी इन्फॉर्मेशन लेना है, मतलब कोई फेक इन्फॉर्मेशन नहीं चाहिए, तो वो इन सारे बड़े डाटाबेसेस पे जा सकता है और वहाँ पे क्या कर सकता है, स्टडी कर सकता है। और दूसरा कि PubMed क्या होता है, फ्री होता है, इसके लिए आपको सब्सक्रिप्शन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो ये जिसको भी इंटरेस्टेड हो वो PubMed जैसे डाटाबेसेस पे जाके क्या कर सकता है, पढ़ाई कर सकता है। ठीक है, अब देखिए अब इस बार की UGC NET 2024 जो एक बार एग्ज़ाम होके इस बार जो कैंसिल हुआ था उसमें ये क्वेश्चन आया था। उसमें क्या क्वेश्चन था, arrange the following ascending order from their first appearance, Scopus, Web of Science, PubMed, Crossref. इसमें आपको क्या करना था, इनके जब ये आया था उसके ईयर वाइज आपको क्या करना है, अरेंज करना है। तो देखिए सबसे पहले हमारा आया था WEB OS SCIENce जो कि 1964 में आया था, PubMed आपका 1996 में आया है, CROSSREF आपका 2000 में आया है और SCOPUS आपका 2004 आया, में आया है। तो सबसे पहले आपका आएगा B number scope Web of Science, फिर आपका आएगा PubMed, बी के बाद सी, फिर आपका आएगा डी CROSSREF एंड फिर ए SCOPUS, ठीक है। इसको, इस क्वेश्चन को भी आप अच्छे से नोट कर लीजिएगा कॉपी में, क्योंकि एक बार आया हुआ क्वेश्चन ऐसा नहीं कि आपका अगर UGC NET में नहीं आएगा तो किसी दूसरे एग्जाम में LIBRARY SCIENCE के आ सकता है। तो क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ के इसका प्रॉपर नोट्स बनाइएगा। देखिए फिर एक ये समरी टेबल है, इसको आपको कंफर्म अपने नोट्स में लिखना है क्योंकि ये समरी टेबल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए इसमें क्या है, सबसे पहले मैं अलग-अलग सर्विसेज के बारे में, अलग-अलग DATABASES के बारे में बता रही हूँ, जो कि आपको बताएगा कि ये किस फील्ड से रिलेटेड इंफॉर्मेशन देता है और इसको कौन सी कंपनी क्या करती है, प्रोवाइड करवाती है। तो ये सारा भी कुछ आपको पढ़ना ज़रूरी है। जैसे सबसे पहला है इम्बेस। इम्बेस कौन, इम्बेस किस टॉपिक पे आपको बताता है, बायोमेडिकल एंड फार्मालॉजिकल लिटरेचर। इसको कौन प्रोवाइड करता है, इल्सेवियर। और इसमें कैसा इंडेक्सिंग होता है, इमेट्री इंडेक्सिंग, और ये ड्रग रिलेटेड इंफॉर्मेशन आपको देता है। इबिस्को में आपको सारा फील्ड का नॉलेज मिलेगा। इबिस्को जो प्रोवाइड करता है इबिस्को इंफॉर्मेशन सर्विसेज, इसमें आपको सारे फील्ड्स के बारे में नॉलेज मिलेगा। मेडलाइन जो है biomedical and life science literature, इन सारे बायोमेडिकल से रिलेटेड आपको इन्फॉर्मेशन देगा और इसको प्रोवाइड करवाता है NLM, national library of medicine, और इसमें मैस इंडेक्सिंग, और ये क्या है, PubMed का ही एक टाइप का पार्ट है मेडलाइन। अब देखिए नेक्स्ट है SCIRUS, ये साइंटिफिक इंफॉर्मेशन पे आपको इंफॉर्मेशन देगा। इसको एल्सेवियर ही प्रोवाइड करवाता था, लेकिन अब प्रोवाइड नहीं करवाता है। 2013 के बाद से SCIRUS जो सर्विस है ये आपका बंद हो गया है। CROSSREF आपको डीओआई से रिलेटेड इंफॉर्मेशन देता है। डीओआई में भी बस स्कॉलरली कंटेंट, जो मतलब जो स्कॉलर के द्वारा जो कंटेंट दिया गया है उसके लिए आपको ये डीओआई देता है, मतलब डिजिटल ऑब्जेक्ट आइडेंटिफायर। मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगी कि साइटेशन इंडेक्सिंग और डीओआई क्या होता है। उसके बाद ये एक टाइप का नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, ये आपको साइटेशन का, कोई भी साइटेशन का लिंक प्रोवाइड करवाता है। WEB OS SCIENCE में आपको सारे सब्जेक्ट्स के बारे में नॉलेज मिलेगा और इसको कौन प्रोवाइड करवाता है, तो क्लेवरेट एनालिटिक्स। SCOPUS में भी आपको सारे सब्जेक्ट्स का नॉलेज मिलेगा, इसको कौन प्रोवाइड करवाता है, तो एल्सेवियर। और PubMed, PubMed जो है biomedical and life science literature, इस मेडिकल से रिलेटेड आपको इन्फॉर्मेशन देगा और इसमें इसको कौन प्रोवाइड करवाता है, तो एनसीबीआई और एनएलएम, ठीक है। तो ये दोनों जो समरी टेबल है ये आपको प्रॉपर अपनी कॉपी में कंफर्म लिखना है और इसका आपको क्या करना है, नोट्स भी बनाना है। अब देखिए हम लोग जितना हम लोगों ने DATABASES पढ़ा उसके बारे में आपसे क्वेश्चन पूछूंगी। देखिए जो मैं डेली क्वेश्चन पूछती हूँ उसमें मैंने एक बार ये क्वेश्चन पूछा हुआ भी है। The online version of Index Medicus is known as dash, Medline, Medicine Net, Medline's या मेड ऑनलाइन। जो ऑनलाइन वर्जन है इंडेक्स मेडिकस का उसको हम लोग क्या बोलते हैं, तो उसको हम लोग बोलते हैं मेडलाइन। देखिए जो ऑनलाइन वर्जन है इंडेक्स मेडिकस का उसको हम लोग बोलते हैं मेडलाइन। और इस ये जो है किसके द्वारा आपको, किस प्लेटफॉर्म पे आपको इसका एक्सेस मिलता है, तो PubMed के प्लेटफॉर्म पे, जो कि आपको क्या करता है, फ्री एक्सेस which provides, ये PubMed प्लेटफॉर्म क्या करता है, आपको फ्री एक्सेस देता है मेडलाइन का और अदर रिलेटेड जो DATABASES है, जो मेडिकल से रिलेटेड जो DATABASES हैं उसका आपको फ्री एक्सेस देता है PubMed के प्लेटफॉर्म पे, ठीक है। तो आपको ये पता चल गया कि online version of Index Medicus को हम लोग क्या बोलते हैं, मेडलाइन, और इसकी किस प्लेटफॉर्म पे मिलेगा आपको, PubMed के प्लेटफॉर्म पे। और PubMed का ही एक कोर कंपोनेंट है मेडलाइन, ठीक है। अब देखिए हम लोग समझते हैं कि साइटेशन इंडेक्सिंग क्या होता है। साइटेशन इंडेक्सिंग का मतलब होता है कि ये क्या करता है, आपको एक रेफरेंस देता है, किसी भी इंफॉर्मेशन का रेफरेंस प्रदान करेगा, एक आइडिया देगा कि ये जो रिसर्च और राइटिंग क्या है, किसके, इसको आप कहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। ये आपको बताएगा कि इसको किस, ये जो आर्टिकल जो आप इंफॉर्मेशन पढ़ रहे हैं वो किस ऑथर के द्वारा लिखा गया है, इसको आप कहाँ से, इसका ओरिजिनल सोर्स क्या है। तो ये सारी चीज़ क्या करता है, रीडर को काफ़ी हेल्पफुल करता है। तो आपको बस समझना है कि साइटेशन का मतलब होता है किसी भी सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन का क्या आपको एक रेफरेंस मिलेगा, आपको पता चलेगा कि आप इस रिसर्च को आप कहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, इसका ओरिजिनल ऑथर कहाँ है, या आपको क्या चीज़ मतलब सर्च करने पे इसका ओरिजिनल सोर्स क्या है, ये सारा कुछ आपको साइटेशन में मिल जाएगा। तो साइटेशन इंडेक्सिंग का यही मतलब होता है। साइटेशन इंडेक्सिंग का अगर हम सिंपल टर्म में समझे तो मीनिंग होता है reference, reference to a source of information. अब देखिए डिजिटल ऑब्जेक्ट आइडेंटिफायर क्या होता है। डीओआई जो होता है एक यूनिक अल्फा न्यूमेरिक स्ट्रिंग होता है जो कि हर एक डिजिटल ऑब्जेक्ट को क्या किया जाता है, असाइन किया जाता है। जैसे कोई जनरल आर्टिकल हो गया, बुक हो गया, रिपोर्ट हो गया, तो कोई डाटा सेट हो गया, तो ये डीओआई क्या करता है, हर एक डिजिटली जो भी हमारा कंटेंट होता है डिजिटल, उसको एक अल्फा न्यूमेरिक स्ट्रिंग क्या हो जाता है, असाइन हो जाता है ऑटोमेटिक। तो डीओआई क्या करता है, आपको एक परमानेंट लिंक प्रोवाइड करवाता है, जिससे आप क्या कर सकते हो, उस डिजिटल कंटेंट का इंटरनेट पे वो डिजिटल कंटेंट कहाँ है उसका क्या करता है, उस लिंक के द्वारा आपको लोकेशन पता चल जाता है। आप उस परमानेंट लिंक से उस डाटा को क्या कर सकते हैं, कभी भी पढ़ाई कर सकते हो उस लिंक पर से जाके। तो जो ये डिजिटल ऑब्जेक्ट आइडेंटिफायर है ये क्या करता है, आपको उस परमानेंट लिंक को प्रोवाइड करवाने का काम करवाता है। और डीओआई आपको कौन प्रोवाइड करवाता था, तो CROSSREF DATABASE क्या करता था, आपको डीओआई प्रोवाइड करवाता था, मतलब डिजिटल ऑब्जेक्ट आइडेंटिफायर, मतलब आपको एक परमानेंट लिंक देता है, प्रोवाइड करवाता है, जिससे आप कोई भी डिजिटली आर्टिकल्स, बुक या रिपोर्ट को क्या कर सकते हैं, कभी भी पढ़ाई कर सकते हैं। तो डिजिटल ऑब्जेक्ट आइडेंटिफायर समझ आ गया कि ये क्या होता है, एक यूनिक अल्फा न्यूमेरिक स्ट्रिंग होता है। अब देखिए हम लोगों ने अभी तक जितने DATABASE पढ़े, SCOPUS का हम लोगों ने क्वेश्चन पढ़ लिया, तो उसके अलावा सारे बाकी डाटाबेसेस का हम लोग क्वेश्चन पढ़ते हैं। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है, Web of Science was initially created by which organisation. Web of Science को किसने क्रिएट किया था? Clarivate Analytics, Elsevier, Thomson Reuters, Google. तो देखिए इसको जो सबसे पहले क्रिएट किया था वो था थॉमसन रूटर, अभी कौन कर रहा है, क्लेवरेट एनालिटिक्स, ठीक है।
फिर बोला है which of the following citation database, कौन सी साइटेशन DATABASE जो है WEB OS SCIENCE का पार्ट नहीं है, WEB OS SCIENCE का जो कलेक्शन होता है उसमें उसका पार्ट नहीं है। सबसे पहला है science citation index expanded, social science citation index, arts and humanities citation index या PubMed. तो WEB OS SCIENCE का जो पार्ट नहीं है वो है PubMed. फिर है what is the primary function of WEB OS SCIENCE? To provide full text access to scientific article, to index academic journals and provide citation analysis, to publish original research, to host academic conference. तो प्राइमरी फंक्शन कौन है WEB OS SCIENCE का? तो वो है to index academic journals and provide citation analysis. Board next question, in which year was Scopus launch? कौन सी ईयर में SCOPUS लॉन्च हुआ था? 1995, 2004, 2010, 2015। तो SCOPUS आपका आया है 2004 में। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्वेश्चन है CrossRef is primarily use for. CrossRef किस लिए यूज होता है? Hosting academic conference, providing digital object identifier for scholarly content, tracking the impact factor of journal, hosting full text article. CrossRef आपको क्या प्रोवाइड करवाता था? तो DOI, digital object identifier. Next question है what is the main function of a DOI provided by Crossref? Main function क्या है डीओआई का? To indicate the number of citation for an article, to provide a permanent link to the digital content, to rank journal based on their impact, to provide access to government publications. तो डीओआई का क्या मेन फंक्शन है? एक परमानेंट लिंक प्रोवाइड करवाना डिजिटल कंटेंट का। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है which of this platform provides tools for linking reference and citation across publishers. बोल रहा है कौन सी ऐसी प्लेटफॉर्म है जो कि आपको लिंक करवाती है रेफरेंस से और, और साइटेशन से पब्लिशर्स का? तो वो PubMed, SCOPUS, SCIRUS, CROSSREF. तो कौन सी ऐसी प्लेटफॉर्म थी जो आपको लिंक प्रोवाइड करवा रही थी? तो वो है CROSSREF. नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is true about SCIRUS? कौन सा ऐसा बात है जो, अ, SCIRUS के लिए ट्रू है? It is still actively maintained updated, ये अभी तक काम कर रहा है, अब इसको हम लोग मेंटेन कर रहे हैं, अपडेट कर रहे हैं। It was discontinued in 2013, ये डिसकंटिन्यू हो गया है 2013 में। It focus on open access journal only, ये फोकस करता है ओपन एक्सेस जर्नल्स पे। It provides full text access to all article, ये सारे आर्टिकल्स को फुल टेक्स्ट एक्सेस प्रोवाइड करवाता है सारे आर्टिकल का। तो इसका ट्रू क्या है कि ये अब बंद हो चुका है, इसको 2013 के बाद से अब ये डिसकंटिन्यू, मतलब अब इस DATABASE को नहीं चलाया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the primary focus of PubMed database? Primary focus क्या है PubMed DATABASE का? Engineering research, biomedical and life science research, social science and humanities, environmental studies. तो PubMed का क्या है? Biomedical and life science research.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, in web of science what does the term cited time cited refer to. Web of science में जो टर्म है टाइम साइटेड, इसका मतलब क्या है? The number of times an article has been downloaded, जो कितनी बार कोई भी आर्टिकल को डाउनलोड किया है। The number of times an article has been cited by other works, कितनी बार, कितनी बार आपने उस आर्टिकल को दूसरी आ, काम के लिए क्या किया है, पढ़ा है। The number of authors who have cited an article, कितने ऑथर ने इस आर्टिकल को क्या किया है, पढ़ के यूज़ किया है। The number of pages in the article, कितना पेजेस है इस आर्टिकल में। तो इसका आंसर है बी, कितना आप कितनी बार इस आर्टिकल को आपने अपनी दूसरी काम के लिए क्या है यूज़ किया है, पढ़ा है। तो इसका है B number, the number of times an article has been cited by other works. तो थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक हंसते रहिएगा, पढ़ते रहिएगा और चैनल को लाइक से सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और आपको आई होप आपको सारे टॉपिक समझ आ गए होंगे, सारे DATABASE के बारे में। अगर आपको अभी भी कोई डाउट होगा तो मेरे इंस्टाग्राम चैनल और टेलीग्राम पे मैसेज कर सकते हैं। Thank you.